Welcome to the channel QuickPrep Classes. My name is Shahrukh Saifi. Hope so कि बच्चों अब से पहले जो मैंने आपके लिए दो चैप्टर की क्वेश्चन आंसर की जो सीरीज अपलोड की है वो आपने देख ली होगी, जिसमें मैंने संविधान और चुनाव एवं प्रतिनिधित्व के बारे में मोस्ट Important Question Answer आपके साथ डिस्कस कर लिए। सो आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे अपना एक न्यू चैप्टर जो कि है विधायिका यानी Legislature, इसके मोस्ट Important Question Answer, क्योंकि बच्चों आपके जो फाइनल एग्जाम है वो 15 फरवरी से स्टार्ट और पहले ही एग्जाम आपका Political Science है। सो टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है, बैक टू बैक आपको chapter wise most important question answer series देखने को मिलती रहेगी। बस आप अपना ऐसे ही सपोर्ट बनाए रखिएगा। तो चलिए फिर आज की इस क्लास को हम शुरू कर लेते हैं, और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो बच्चों स्टार्टिंग के आपको क्वेश्चन एमसीक्यू मोड में देखने को मिलेंगे, जैसा कि आपके पैटर्न में भी बताया गया और फाइनल एग्जाम में भी ऐसे ही आपसे पूछे जाने वाला है। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की बात करें, राज्यसभा में राष्ट्रपति कितने सदस्यों को मनोनीत कर सकता है यानी कि नॉमिनेट कर सकता है? इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी 12 मेंबर। ये जो मेंबर होते हैं वो अलग-अलग फील्ड से होते हैं, साइंस के, एजुकेशन के, स्पोर्ट्स के, आर्ट्स के, इन सब फील्ड के, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन है कि लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे, उनका नाम आपको बताना है। प्रथम से रिलेटेड और भी क्वेश्चन आपके बन सकते हैं और एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। जैसे एग्जांपल मैं और भी दे देता हूं, जैसे फर्स्ट सिटिंग जब हुई थी, पहली बैठक हुई थी, तो उनके अस्थाई और स्थायी जो अध्यक्ष थे वो कौन थे, देश के पहले चुनाव आयुक्त कौन थे, देश के पहले प्रधानमंत्री कौन थे, राष्ट्रपति कौन थे, ऐसे क्वेश्चन अक्सर एग्जामिनर आपसे पूछ लेता है। यहाँ पे लोकसभा के बारे में पूछा है तो आप बेझिझक जी वी मावलंकर के बारे में क्लिक करके आ जाना, ऑप्शन नंबर सी। तीसरा है कि राज्यपाल की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? राज्यपाल को हम गवर्नर कहते हैं, तो इसकी जो नियुक्ति होती है वो राष्ट्रपति के द्वारा ही की जाती है। लोकसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? ज्यादातर 5 वर्ष बच्चे क्लिक करके आते हैं, तो यहां पर भी वो एब्सोल्युटली राइट ही होंगे, 5 साल का होता है। इनमें से किस राज्य में द्विसदनात्मक विधायिका देखने को मिलती है? द्विसदनात्मक विधायिका का मतलब होता है कि उस राज्य के अंदर विधानसभा के साथ साथ विधान परिषद भी होगी। क्या वो महाराष्ट्र है, तेलंगाना है, बिहार है या फिर उपरोक्त सभी? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। इसके अलावा 3 और ऐसे राज्य हैं जो कि अभी आपको आगे भी जानने को मिलेंगे। क्वेश्चन 6 है कि राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए मिनिमम जो एज है वो कितनी रखी गई है? तो कम से कम है ऑप्शन नंबर सी 30 साल। इसके अलावा अगर आपको लोकसभा का सदस्य बनना है तो उसकी है 25, अगर वोटर बनना है तो 18 साल, अगर देश का राष्ट्रपति बनना है तो कम से कम 35 साल। सभी नोट डाउन कर लेना। सातवां क्वेश्चन है कि डैश को उच्च सदन के नाम से भी जाना जाता है यानी कि अपर हाउस के नाम से, तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है राज्यसभा को। तो फिर लोअर हाउस यानी कि निम्न सदन के नाम से किसे जाना जाएगा? लोकसभा से। एक क्वेश्चन से दो दो निकल रहे हैं। मुख्यमंत्री को शपथ कौन दिलाता है? ज्यादातर बच्चे इसमें ऐसा सोचते हैं कि राष्ट्रपति, क्योंकि शपथ दिलाने का काम ज्यादातर राष्ट्रपति का होता है। लेकिन बात यहाँ पे जब मुख्यमंत्री की आती है तो मुख्यमंत्री से ऊंचा पद गवर्नर के पास होता है, तो राज्यपाल ही उसको नियुक्ति दिलाता है। हर एक राज्य के अंदर मुख्यमंत्री को जो शपथ है वो राज्यपाल ही दिलवाता है।
उसके बाद है कि राज्यसभा धन विधेयक, इसे वित्त विधेयक भी कह सकते हैं, मनी बिल के नाम से जानते हैं, को अपने पास रख सकती है सिर्फ डैश तक, यानी कि कितने दिनों तक, 10, 12, 14 या 13। तो ऑप्शन नंबर डी है वो है चौदह दिनों के लिए, वो भी नाम मात्र के लिए होती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेन है कि अमेरिका की द्विसदनीय का, का नाम बताना है आपको, यानी कि जो वहां की द्वितीय सदन है उसका नाम। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है सीनेट। क्वेश्चन नंबर इलेवन है कि कोई विधेयक वित्त विधेयक है या नहीं, ये जो अधिकार होता है वो किसके पास होता है? तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि लोकसभा अध्यक्ष के पास। यदि भारत सरकार कोई नया कर लगाना चाहती है तो उसे सहमति लेनी होगी किससे? तो उसे सहमति लेनी होगी लोकसभा से। सो बच्चों ये तो हो गए आपके एमसीक्यू वाले क्वेश्चन। अब हम बात करते हैं आपके वेरी शॉर्ट क्वेश्चन के बारे में जो टू मार्क्स वाले हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है कि भारत के किन्हीं चार राज्यों के नाम लिखने हैं जहां पे द्विसदनात्मक विधायिका उपलब्ध है। मैंने आपको पहले बता दिया था, देखिए आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार और तेलंगाना, इन्हीं छह राज्यों के अंदर द्विसदनात्मक विधायिका है, यानी कि विधानसभा के साथ साथ विधान परिषद भी हमें देखने को मिलती है। एक चीज आप नोट डाउन करोगे कि इन सभी स्टेट्स के अंदर जो पॉपुलेशन है वो काफी ज्यादा है, इस वजह से कहीं वर्क का लोड ज्यादा ना हो जाए तो यहाँ पे विधानसभा के साथ विधान परिषद भी बनाई गई है, लेकिन एक्चुअल जो पावर होती है वो विधानसभा के पास ही होती है। लोकसभा का कार्यकाल कितना है? अभी मैंने आपको वैसे ही बता दिया था, लोकसभा का कार्यकाल पांच वर्ष का होता है, लेकिन जब बात आती है इमरजेंसी की तो इस अवधि को संसद एक वर्ष के लिए बढ़ा भी सकती है, यानी पांच से छह साल भी कर सकती है। और साथ ही प्रधानमंत्री के परामर्श पर राष्ट्रपति निर्धारित अवधि से पहले यानी इसे भंग भी कर सकता है, क्योंकि जो रियल पावर है वो प्रधानमंत्री के पास ही ज्यादातर देखने को मिलती है। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय संसद के दोनों सदनों में कौन सबसे अधिक शक्तिशाली है, राज्यसभा या फिर लोकसभा? लोकसभा के पास ज्यादा शक्ति दी गई है। भारतीय संसद के दोनों सदनों में लोकसभा जो है वो अधिक शक्तिशाली है, क्योंकि उसे विधायी तथा कार्यपालिका क्षेत्र में राज्यसभा से अधिक शक्तियां प्राप्त हैं। और मनी बिल जो होता है वो लोकसभा में पेश किया जाता है, ना कि राज्यसभा में। क्वेश्चन नंबर सोलवा है कि संसद के किन्हीं दो कार्यों के बारे में आपको बताना है। तो सबसे इंपॉर्टेंट काम है कि वो कानून का निर्माण करता है और साथ ही संघ सरकार का बजट भी पारित करता है। और संसद में ज्यादातर आपको क्या देखने को मिलते हैं? डिबेट एंड डिस्कशन, वाद विवाद देखने को मिलते हैं, है ना। दल बदल क्या होता है? दल बदल यानी कि अपने दल को बदल देना। जब कोई सदस्य मर्जी से प्राप्त दल की सदस्यता से त्याग पत्र दे देता है, यानी कि कोई कांग्रेस में है वो कांग्रेस से अपना रेजिग्नेशन दे देता है और अन्य दल की सदस्यता ग्रहण कर लेता है, यानी कि वो कांग्रेस छोड़ के अब बीजेपी में चले गया, तो उसने किस प्रोसेस को फॉलो किया? दल बदल को, ठीक है। दल बदल का कानून भी बना हुआ है, वैसे इस चीज का ध्यान रखना।
आ गया कि राज्यसभा का सदस्य अगर आपको बनना है तो कोई दो शर्तों के बारे में बताइएगा। तो पहली शर्त कि भैया आपको इंडियन होना जरूरी है, यानी कि आपको नागरिकता मिली हो, उसके अलावा 30 वर्ष तक की आयु आपने पूरी कर ली हो तो आप एलिजिबल मान लिए जाते हो राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए। सिर्फ एलिजिबल माने जाओगे, बन ही जाओगे ऐसा जरूरी नहीं है, उसका प्रोसेस होता है। क्वेश्चन नंबर 19 है कि द्विसदनात्मक विधायिका के पक्ष में दो तर्क देने हैं। द्विसदनात्मक अब तक तो आप समझ चुके होंगे, विधानसभा के साथ साथ विधान परिषद। तो यही है कि समाज के सभी वर्ग व क्षेत्रों की समुचित प्रतिनिधित्व यहाँ पे मिल जाती है और दूसरा सदन प्रथम सदन का जो कार्यभार है उसे कम कर देता है, क्योंकि भैया कहीं ना कहीं वर्कलोड तो ज्यादा हो जाता है लेकिन वो डिस्ट्रीब्यूट भी हो जाता है। अब यहां से बात कर लेते हैं चार नंबर क्वेश्चन के बारे में। एक होता है साधारण विधेयक और दूसरा होता है वित्त विधेयक यानी कि धन विधेयक। इनके पारित होने की प्रक्रिया के बीच में आपको अंतर बताना है। सबसे पहले जिन विधेयकों का संबंध धन से होगा तो वह धन विधेयक होगा और जिनका धन से नहीं होगा तो वह साधारण होगा। जैसे धन विधेयकों का लोकसभा के अध्यक्ष द्वारा प्रमाणित होना जरूरी होता है और साधारण विधेयक जो होते हैं उसके लिए ऐसी कोई चीज जरूरी नहीं है। धन विधेयक राष्ट्रपति की पूर्व अनुमति के बिना संसद में प्रस्तुत नहीं किए जाते, लेकिन साधारण विधेयकों के लिए ऐसा कोई भी कंडीशन नहीं है। धन विधेयक पहले लोकसभा में ही प्रस्तुत होगा, जबकि साधारण विधेयक कोई भी सदन में हो जाए, चाहे लोकसभा या राज्यसभा। राज्यसभा धन विधेयकों को अस्वीकृत यानी कि अनएक्सेप्ट नहीं कर सकती है, वह केवल सिर्फ चौदह दिनों के लिए नाम मात्र के लिए रोक सकती है। कोई सुझाव देना हो तो दे सकती है, लेकिन जो एक्चुअल पावर है लोकसभा के पास, अगर वो लेना चाहते हो तो ले ले, नहीं लेना चाहते तो ऐसी कोई जोर जबरदस्ती नहीं है। तो ये अंतर है। तो इससे हमें ये पता चलता है कि जो मनी बिल होता है, जो वित्त विधेयक होता है, वो कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अगला है कि लोकसभा के जो सदस्य होते हैं उनके भी कुछ स्पेशल राइट्स होते हैं, उनके भी कुछ विशेषाधिकार होते हैं, उनके बारे में बता दीजिएगा। सबसे पहले जो वो भाषण देते हैं उनकी स्वतंत्रता उनके पास होती है। लोकसभा के प्रत्येक सदस्य को स्वतंत्रता पूर्वक भाषण देने का अधिकार होता है, क्योंकि नेता मतलब भाषण, उसके भाषण किसी विरुद्ध न्यायालय में किसी भी प्रकार का अभियोग नहीं लगाया जा सकता। भाषण और विचारों को प्रकाशित करने का भी उसके पास अधिकार होता है, यानी कि लोकसभा में जो दिए गए भाषण होते हैं उनका तर्क वितर्क हो या फिर रिपोर्ट को वह स्वयं भी प्रकाशित कर सकते हैं। गिरफ्तारी से भी मुक्ति मिलती है, यानी कि जब बैठक होती है, अधिवेशन होता है, सेशन लगता है, तो अधिवेशन के दिनों में तथा अधिवेशन के 40 दिन से पहले और 40 दिन तक के बाद किसी भी दीवानी मुकदमे के कारण किसी सदस्य को गिरफ्तार भी नहीं किया जा सकता। दीवानी मुकदमे ज्यादातर प्राइवेट गलतियां जो होती है ना, निजी गलतियां, उनसे संबंधित होते हैं। तो दीवानी अलग होता है, फौजदारी अलग होता है। फौजदारी आप मान सकते हो चोरी चकारी, ये सारी चीजें फौजदारी में गिन ली जाती है जो कि सार्वजनिक होती है। लोकसभा का अगर आपको सदस्य बनना है तो उसकी क्या क्या एबिलिटी, योग्यताएं होनी चाहिए। तो भैया देश का नागरिक तो होना जरूरी है और कम से कम 25 वर्ष तक की आयु पूरा कर चुका हो और वह भारत सरकार या फिर राज्य सरकार के अधीन किसी भी लाभ के पद पे ऑलरेडी एग्जिस्ट यानी कि आसीन ना हो, पागल या दिवालिया तो बिल्कुल नहीं होना चाहिए। तो ये कुछ शर्तें होती है, अगर फुल फिल कर लेता है तो एलिजिबल मान लिया जाता है। बाकी प्रोसेस के अकॉर्डिंग अगर वो बन जाता तो अच्छी बात है, नहीं तो कोई बात नहीं, कोई दूसरा सही।
अगला है कि लोकसभा तथा राज्यसभा के सदस्यों के निर्वाचन यानी कि इलेक्शन में क्या अंतर होता है। बड़ा ही सिंपल सा है, संसद के दो सदन होते हैं, राज्यसभा जिसे हम अपर हाउस के नाम से जानते हैं, उच्च सदन जो राज्य का प्रतिनिधित्व करता है, और दूसरा होता है लोकसभा जिसे निम्न सदन लोअर हाउस के नाम से जाना जाता है, ये सामान्य जनता का प्रतिनिधित्व करता है। अंतर की बात करें, सबसे पहले राज्यसभा के सदस्य का जो निर्वाचन होता है वो इनडायरेक्ट तरीके से यानी कि अप्रत्यक्ष विधि से होती है। लेकिन जब लोकसभा की बात आती है तो यहाँ पर हम अपना खुद एमपी, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, सांसद को चुनते हैं, तो इसमें प्रत्यक्ष विधि का यूज किया जाता है। राज्यसभा के सदस्यों का निर्वाचन राज्यों, संघ शासित प्रदेशों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य करते हैं, यानी कि जिन्हें हमने जिन्हें हमने ऑलरेडी चुन रखा है, जबकि लोकसभा के सदस्य हमारे द्वारा सामान्य जो मतदाता होते हैं उनके द्वारा चुने जाते हैं, एमपी जिन्हें हम कहते हैं। लोकसभा का, का निर्वाचन निर्वाचन की बहुमत प्रणाली के आधार पर होता है, यानी कि बहुमत के आधार पर जिसे बन जाए तो बन जाए, अच्छी बात है। लेकिन जब बात आती है राज्यसभा के सदस्यों के निर्वाचन की, तो यहाँ पे जो प्रोसेस अपनाया जाता है वो अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली की एकल संक्रमणीय मत पद्धति का आधार यहाँ पर होता है। अपने आप में ये एक सेपरेट टॉपिक भी है, काफी ज्यादा थोड़ा बहुत आप कह सकते हैं कॉम्प्लेक्स है, लेकिन ये अलग से टॉपिक भी बन सकता है। लोकसभा के सदस्य निर्वाचित होने के लिए 25 और राज्यसभा के लिए 30 कम से कम होना जरूरी है। ये है सारा चीजें, ठीक है। उसके बाद बात आती है संसदीय समितियां क्या होती है। समितियां एक प्रकार से जो वर्कलोड होता है उसे कम करने का काम करती है। संसदीय समिति से तात्पर्य उस समिति से है जो सभा द्वारा नियुक्त या फिर निर्वाचित की जाती है और अध्यक्ष के अनुसार कार्य करती है। जैसे वर्तमान में विधि निर्माण का कार्य क्या है, काफी जटिल है और थोड़ा टेक्निकल सा हो गया, तो इसलिए बच्चों विधानमंडलों के जो सभी सदस्य इस कार्य में इतने सक्सेसफुल नहीं है, निपुण नहीं होते, तो इसलिए विशेषज्ञ जो स्पेशलिस्ट होते हैं ना, इनकी समितियों द्वारा विधि निर्माण का कार्य सरलतापूर्वक कर लिया जाता है एक्सपर्ट के थ्रू। दूसरा कि वर्तमान में विधानमंडल के कार्य बहुत विस्तृत और व्यापक हो गया, वर्कलोड थोड़ा ज्यादा हो गया और उनके पास इतना समय नहीं है कि प्रत्येक विधेयकों पर सूक्ष्म यानी कि छोटी-छोटी चीजों पर विचार कर सके, तो इस कार्य का वर्तमान में समितियों द्वारा ही संपादित कर लिया जाता है। और आखिरी है कि समितियां विभिन्न विधेयकों पर विस्तृत वाद विवाद कर सकती है और वे सभी प्रकार के जो रिकॉर्ड होते हैं उन्हें भी मंगवा सकती है, गवाहों को भी बुलवा सकती है, आवश्यक बातों की छानबीन भी कर सकती है। ये कार्य सदन में ही संभव नहीं है। तो ये इन कारण सदन की जो समितियां होती है ना, उनकी जो कैपेबिलिटी है, जो उपयोगिता है, वो काफी इंपॉर्टेंट हो जाती है। छह नंबर का क्वेश्चन है, बड़ा है थोड़ा, दो दो पॉइंट्स के हिसाब से छह नंबर बनते हैं, आराम से लिख के आना। अगला है कि राज्यसभा की जो स्ट्रक्चर है, संरचना है, उसके बारे में आपको बताना है। एग्जामिनर आपसे लोकसभा के बारे में भी पूछ सकता है, ऐसा जरूरी नहीं है, तो आप दोनों ही करके जाना, लेकिन यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है कि राज्यसभा वाला आपसे ज्यादा पूछ लिया जा सकता है, है ना। राज्यसभा के बारे में तो जैसा कि हमने इतनी देर से पढ़ ही रहे हैं, ये अपर हाउस होता है, उच्च सदन होता है। अनुच्छेद 80 के अनुसार राज्यसभा में जो प्रतिनिधि है उनकी अधिकतम संख्या कितनी होगी, 250 और इसमें जो 12 सदस्य होंगे वो राष्ट्रपति द्वारा नॉमिनेटेड होंगे, यानी कि मनोनीत किए जाएंगे। ये 12 सदस्य मैंने आपको बताया था, चाहे वो साहित्य से हो, विज्ञान से हो, कला से हो या फिर सामाजिक क्षेत्र में विशेष योगदान क्यों ना रखते हो, तो इन जनों को नॉमिनेट किया जाएगा। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे सचिन तेंदुलकर को भी किया गया है, मैरी कॉम को भी किया गया है, अलग अलग फील्ड से लोगों को नॉमिनेट किया गया राष्ट्रपति के द्वारा। वर्तमान राज्यसभा में कुल 245 सदस्य हैं, जिसमें से 233 तो निर्वाचित होते हैं, लेकिन जो 12 होते हैं उन्हें मनोनीत किया जाता है। इस हिसाब से 245 है और इसकी जो मैक्सिमम सीट्स है वो 250 है। और साथ ही सदस्य निर्वाचित होने के लिए क्या अनिवार्य है, तो वही चीज है कंडीशन कि नागरिक होना चाहिए देश का, 30 साल की आयु कम से कम पूरी कर लेनी चाहिए या हो चुकी हो, वह देश के किसी भी क्षेत्र से मतदाता हो सकता है और वह संसद द्वारा निर्धारित अन्य शर्तों को भी पूरा करता हो, तो ऐसी कंडीशन में आप कह सकते हो कि वह निर्वाचित होने के लिए योग्य हो जाता है। जब बात आती है निर्वाचन की, तो राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव डायरेक्टली नहीं बल्कि इनडायरेक्ट तरीके से किया जाता है। तो इनका चुनाव प्रत्येक राज्य की जितनी भी विधानसभा होती है ना, उनके निर्वाचित सदस्य अनुपातिक प्रतिनिधित्व के आधार पर एकल संक्रमणीय मत पद्धति द्वारा इनका इलेक्शन कंडक्ट करवाया जाता है, क्योंकि राज्यसभा में एक तरीके से जितनी भी विधानसभा है उन्हीं के ही मेंबर ही भेजे जाते हैं। राज्यसभा एक स्थायी सदन होता है, फिक्स्ड होता है, परमानेंट होता है और इसके एक तिहाई सदस्य हर दो साल बाद अवकाश ग्रहण कर लेते हैं, यानी कि रिटायर हो जाते हैं और उनके स्थान पर नए सदस्य चुन लिए जाते हैं। इनका कार्यकाल वैसे छह साल तक का होता है, यानी कि प्रत्येक दो साल के बाद ये रिटायर हो जाते हैं ताकि रिप्लेसमेंट चलती रहे। तो इस चीज का ध्यान रखना। तो ये पूरा स्ट्रक्चर है, उसके बारे में होप सो कि आपको अच्छे से समझ आ चुका होगा। आगे कि विधायिका इस लेसन का नाम है, इसके मुख्य काम क्या क्या है। देखिए विधायिका लोगों का एक समूह होते हैं, जैसे कानून बनाने का निर्माण करना हो, उसे आगे चलाना हो, कैसे एग्जीक्यूट करना है, है ना, ये सारी चीजें उसके अंडर में ही आती हैं। आपने विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका, ये तीनों टर्म्स के बारे में तो अच्छे से वैसे भी पढ़ रखा ही होगा। तो विचार विमर्श करना तो यही होता है, सारी चीजें, चर्चाएं करना, वाद विवाद करना, तो सारे के सारे सदन में बैठ के यही काम करते हैं। जनमत निर्माण का काम करना, कानून निर्माण का काम करना, बजट पास करना, उसके ऊपर नियंत्रण रखना, सरकार के ऊपर नियंत्रण रखना, विभिन्न पदों के लिए चुनाव करवाना, संविधान में जो अमेंडमेंट होते हैं, संशोधन होते हैं वो करना, न्यायिक काम करना, आपातकाल के लिए कार्य करना, आयोग द्वारा, सारी चीजें इसके अंदर हमें देखने को मिलती है। तो ये सारे के सारे पॉइंट्स में से आप कोई छह आराम से बनाकर भी लिख सकते हो। तो ये है मुख्य कार्य विधायिका के। और इसी टॉपिक के साथ बच्चों हमारा इस लेसन के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट 26 क्वेश्चन आंसर है, एक दो चार छह नंबर के, वो होते हैं कंप्लीट। एंड आई होप कि बच्चों आपको ये वीडियो भी अच्छे से समझ आ चुकी होगी। और नेक्स्ट वीडियो का वेट करना, मिलते हैं हम अपनी अगली वीडियो में। तब तक के लिए से बच्चे खुश रहे, पढ़ते रहे और ऐसे ही आगे बढ़ते रहे।
It's not a game. It's a rage thing.